हज़ा जानकरी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए साथ ही बता दें कि अब रेल वेर इस रो द्वारा बनाए गए निविगेशन टेकनोलोजी को इस्तिमाल करने जा रहा है जिससे टैक पार करते समय ट्रेन की चपेट में आजाने वाले लोगों को साफधान किया जा सके हाला कि मानव रहित क्रोसिंग को अब बंद भी किया जा रहा है बता दें कि पिछले 5 सालों में लगभग 6200 बंद हो चुकी है हाला कि देश भर में 7500 से अधिक अभी भी मानव रहे त्रेलवे क्रोसिंग है इस रोध वारा बनाया गया ने अविग गैशन साटेलाइट सिस्टम कुछ इस तरह काम करेगा दरसल सिस्टम के तहत ट्रेन के इंजन में चीप लगाई जाएगी जिसके सिंगनल से टेलाइट के जरिये आगे आने वाले स्टेशन पर पहुंचेंगे सिंगनल के जरिये स्टेशन पर हुंटिंग होगी जिससे वो वहां की क्रोसिंग पर जाकर चेक करेंगे यह सिंगनल स्टेशन पर ट्रेन की पहुँचने की पांच सौ मीटर की दूरी से लेकर चार किमी तक की दूरी के अंदर ही मिलने लगेंगे इन सिंगनल के जर ये जोरों से अलार्म बजने लगेगा जिससे रोड क्रास कर रहे शक्स को वहां से हटने के लिए बोला जाएगा साथ ही जैसे जैसे ट्रेन करीब आती जाएगी वैसे वैसे यह अलार्म भी तेज होता जाएगा यह चीप शुरुवात में 10,000 ट्रेनों में लगाई जाएगी यह सोनपोर्ट डिविजन के दिल्ली गुवाहाटी रूट पर पहले लगाया जाएगा कुछ चीप दिल्ली मुंबई रूट पर भी लगाई जाएगी जानकारी के मताबिक इस चीप में ट्रेन के रियल टाइम डेटा सिस्टम भी लगाए जाएगे